Hello everyone, welcome to success with Rai academy. Daily ten synonyms की सीरीज़ में आज आपका पार्ट 17 है। इससे पहले जो 16 पार्ट बनाए गए हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे वहाँ से देख सकते हैं। जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं वो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इस Synonyms के पार्ट में आपको ऑप्शंस के भी हिंदी मीनिंग बताए जाते हैं, तो आपके लिए काफ़ी अच्छा पार्ट एक तैयार हो जाता है Synonyms का। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, फर्स्ट Synonyms है हमारा जुवेनाइल, यानी कि किशोर, किशोर। अब इसके ऑप्शंस की मीनिंग देखते हैं। हिडन, हिडन मतलब होता है छिपा हुआ। सेकंड है यंग, यंग का मतलब होता है किशोर या फिर युवा। ह्यूमरस, ह्यूमरस का हिंदी अर्थ होता है हास्यपूर्ण, हास्यपूर्ण। और फोर्थ है हमारा टेडुअस, इसका हिंदी अर्थ होता है गैर दिलचस्प, यानी कि जिसमें आपकी दिलचस्पी ना हो। तो अगर हम यहाँ जुवेनाइल के हिंदी अर्थ किशोर को देखते हैं तो हमारा राइट आंसर यहाँ पर होगा यंग, सेकंड ऑप्शन, क्योंकि इसका भी हिंदी अर्थ किशोर युवा होता है। तो right answer second option. Next पर आते हैं वेंचर, इसका हिंदी अर्थ होता है जोखिम वाला काम, जोखिम वाला काम। अब इसके ऑप्शंस की मीनिंग को देखते हैं। इंटरेस्ट, इन इसका हिंदी अर्थ होता है सौंपना, जब आप कोई चीज़ किसी को सौंपते हैं। सेकंड ऑप्शन है रिस्क, रिस्क मतलब जोखिम। थर्ड ऑप्शन है ट्रैवल, ट्रैवल यानी हिंदी अर्थ होता है यात्रा। एडवेंचर, एडवेंचर का हिंदी अर्थ होता है साहसिक। अब अगर हम यहाँ वेंचर के हिंदी अर्थ जोखिम को देखें तो हमारा यहाँ जो सेकंड ऑप्शन है रिस्क, रिस्क का भी हिंदी अर्थ होता है जोखिम, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Second option is right answer. Next meaning पर आते हैं। नेक्स्ट है हमारा इम्पर्टिनेंट, इसका हिंदी अर्थ होता है असंगत, असंगत। अब इसके ऑप्शंस को देखते हैं। इम्प्यूडेंट, इसका हिंदी अर्थ होता है सामूहिक या फिर बेहुदा। सामूहिक, इसके दो अर्थ हैं, एक तो सामूहिक है या फिर बेहुदा। नेक्स्ट है हमारा स्केप्टिकल, इसका हिंदी अर्थ होता है उलझन में, उलझन में। नेक्स्ट है ऑप्शन हमारा थॉटलेस यानी कि विचारहीन, और फोर्थ ऑप्शन है इरिटेबल यानी कि चिड़चिड़ा। अब इसके अगर हम राइट ऑप्शन को देखें इम्पर्टिनेंट के असंगत के सेंस में, तो हमारा यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि इसका भी हिंदी अर्थ असंगत या फिर बेहुदा होता है। तो first option is right answer. Next synonyms पर आते हैं। नेक्स्ट है हमारा इम्पिडिमेंट, इसका हिंदी अर्थ होता है बाधा यानी कि रुकावट। अब ऑप्शंस को देखते हैं। पैसेज, पैसेज मतलब होता है यात्रा। सेकंड ऑप्शन है हमारा ऑब्स्ट्रक्शन, इसका हिंदी अर्थ होता है बाधा। थर्ड ऑप्शन है फेटफुल, फेटफुल का हिंदी अर्थ होता है महत्वपूर्ण। और फोर्थ ऑप्शन है डिस्ट्रक्शन, डिस्ट्रक्शन का हिंदी अर्थ होता है विनाश। तो इसके राइट आंसर को हम देखेंगे तो हमारा second option obstruction right answer हो जाएगा, क्योंकि इसका भी हिंदी अर्थ होता है बाधा। Second option is right answer. Next synonyms पर आते हैं। नेक्स्ट है हमारा ल्यूरिड, इसका हिंदी अर्थ होता है भयंकर या फिर किसी चीज़ को देखकर आप चौंक जाएं। अब इसके मीन ऑप्शंस की मीनिंग को देखते हैं। सेंसेशनल यानी कि सनसनीखेज, ओल्ड यानी पुराना, ऑब्सीन इसका हिंदी अर्थ होता है गंदा या अश्लीलपूर्ण बोल सकते हैं आप। पेल इसका हिंदी अर्थ होता है फीका। अब यहाँ ल्यूरिड के अगर हम सबसे नियरेस्ट Synonyms को देखें तो हमारा first option sensational right answer होता है, क्योंकि इसका भी अर्थ एकदम आप किसी चीज़ को देखकर भौचक्के रह जाते हैं उस सेंस में होता है। First option is right answer. Next पर आते हैं। नेक्स्ट Synonyms है हमारा मास्टरपीस। मास्टरपीस का मतलब होता है एक अति उत्तम संरचना, यानी कि जो वो एक सिंगल उसी तरीके की एक, एक पीस हो। अब इसके ऑप्शंस को देखते हैं। सैंपल, सैंपल का हिंदी अर्थ होता है नमूना। वॉन्डर, वॉन्डर का हिंदी अर्थ होता है आश्चर्य। मिरेकल, मिरेकल का मतलब होता है चमत्कार।
चमत्कार। फोर्थ ऑप्शन है मॉडल। मॉडल मतलब किसी चीज़ की रचना का जब आपको एक प्रतिरूप दिखाया जाता है, उसी के तरीके का उसे बोलते हैं मॉडल। तो अगर हम यहाँ मास्टरपीस के हिंदी अर्थ सेम अति उत्तम रचना के सेंस में देखें तो मॉडल हमारा राइट आंसर होगा, जो कि फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट Synonyms पर आते हैं। अलर्ट। अलर्ट का मतलब होता है किसी को सावधान करना। अब इसके ऑप्शंस को देखते हैं। वॉचफुल वॉचफुल मतलब सावधानी या सावधान रहना। इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट का मतलब होता है बुद्धिमान। ऑब्सर्वेंट का हिंदी अर्थ होता है तेज नज़र। फोर्थ ऑप्शन है हमारा एनर्जेटिक यानी कि उत्साह या उत्साही। तो हमारा यहाँ अलर्ट के सेंस में अगर राइट आंसर देखें तो वॉचफुल यानी उसका भी अर्थ चौकन्ना होता है। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट Synonyms पर आते हैं। आर्टिकुलेट इसका हिंदी अर्थ होता है स्पष्ट। स्पष्ट। अब इसके ऑप्शंस को देखते हैं। डिस्टिंक्ट इसका हिंदी अर्थ होता है स्पष्ट या फिर अलग। एग्रेसिव उत्तेजित। वेवर्ड यानी कि मनमौजी, जो अपनी धुन में रहते हैं, अपने मन की करते हैं, उन्हें बोलते हैं मनमौजी, वेवर्ड। कंफ्यूज्ड कंफ्यूज जो हमेशा दुविधा में रहते हैं कि उन्हें क्या करना है, काफ़ी कंफ्यूज्ड रहते हैं। आर्टिकुलेट के अगर हम हिंदी अर्थ स्पष्ट को देखें तो वही अर्थ डिस्टिंक्ट फर्स्ट ऑप्शन का भी होता है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट Synonyms पर आते हैं। वीर। वीर का हिंदी अर्थ होता है चेंज डायरेक्शन सडनली, यानी कि दिशा को अचानक बदल देना। अब इसके ऑप्शंस को देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है हमारा शिफ्ट। शिफ्ट का मतलब बदलाव, किसी चीज़ को आप बदल देते हैं या एक स्थान से दूसरे स्थान से शिफ्ट कर देते हैं। डोमिनेट। डोमिनेट का हिंदी अर्थ होता है शासन करना। थर्ड ऑप्शन है हमारा डेलीगेट। डेलीगेट का हिंदी अर्थ होता है प्रतिनिधि। फोर्थ ऑप्शन है हमारा कंसंट्रेट। कंसंट्रेट मतलब एकाग्रता। अगर हम वीर के शिफ्ट करने के सेंस में देखें तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन राइट आंसर होगा, क्योंकि इसका भी अर्थ किसी की डायरेक्शन को चेंज करना या बदलना होता है। First option is right answer. Next पर आते हैं। नेक्स्ट है हमारा सुपरसीलियस। इसका हिंदी अर्थ होता है अभिमान, अभिमान या घमंड कह सकते हैं। अब इसके ऑप्शंस को देखते हैं। इनडिफरेंट, इसका अर्थ होता है उदासीन। एनॉयड, इसका हिंदी अर्थ होता है नाराज।
हॉटी, इसका हिंदी अर्थ होता है घमंडी या अभिमानी। और फोर्थ ऑप्शन है एंग्री। अगर हम यहाँ सुपरसिलियस के हिंदी अर्थ अभिमान को देखें तो वही अर्थ हॉटी हिंदी का भी हिंदी अर्थ होता है, जो कि थर्ड ऑप्शन है अभिमान। थर्ड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आज के टेन Synonyms थे और ये पार्ट सेवनटीन था। जो इससे पहले के सोलह पार्ट हैं, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे वहाँ से देख सकते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।